हलो फ्रेंट शाधी किसना भिंडी की सबजी आप लोग बहुत बार खाएंगे एक बार मेरी तरह बना कर खाएंगे आप लोग को बहुत बसंद आएगी इधर हमने लिया है 200 ग्राम भिंडी दो बड़ी साइच की प्याच देखिए इसकी कलिया हमने अलग कर लिया है इधर ल अलग उसके बैस नब इसके बार मिर्च मिर्च अपनी हिसाब से तीखा कर सकते हैं लेसम के कलिया है इनको मैंने दरदरा पीस लिया है यह देखिए नको दर दरा ही पीसना है तो मैंने रखना है कराई गैस पर करहाई में डाला है एक बड़ा चम्मक तेल अ बसमें टै Te장 र तेज रखना है जिससे प्याज क्रंची हो जाए कि इसे दो से तीन मिनद तक भूझना है ताकि यह अच्छे से पक जाए कि यह देखिए इसमें डालने के बाद प्याज बहुत अच्छी से पकने लगती है कि यह पक गई अब मैं इसे बाहर निकाल ले रही हूं अब इसी तेल में डालेंगे भिंडी भिंडी को पांच मिर तक भूझना है इससे भिंडी का चिपची पन खताम हो जाता है और भिंडी की सब्जी बहुत अच्छी बनती है कि देखिए इसको अच्छे से पका लेना है लगभग भिंडी 90 परसें तक पक जाए यह देखिए भिंडी पक गई है भिंडी बहुत अच्छे से पकी हुई है अब इसी तेल में हम डाल देंगे जीडा थोड़ी सी हेंग यह प्याज लहसुन का पेस्ट इसे हम ब्राउन होने तक पकाएंगे यह देखिए प्याज पक गई है अब मैंने इसमें पीशा टमाटर डाल दिया आधा टमाटर मनें पीशा हुआ है आधा काट कर डालेंगे अब इसमें मसाला अट करेंगे अधा चम्मच हल्दी पाउडर मिर्स पाउडर गरम मसाला धनिया पाउडर इन मसालों को दो तीन मिनट तक भूँचिए अब इसमें आधा ग्लास पानी अट कर देना है देखिए आप इसमें पानी अपनी साप से डाली आपको जितनी ग्रेवी पसंद हो अब इसमें टेश्ट के अंसवार नमक डाल देना है अधा कटा टमाटर अब इसी मसाले में भिंडी को आट करना है भिंडी को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देना है यह देखिए इसी तरह से अब इस भिंडी को मैंने ढख कर चार से पांच मिर तक पका लिया है अब इसके बाद हम इसमें प्याज को डाल देंगे इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है अब इसमें मैंने थोड़ा सा आमचुर पाउडर डाल दिया है तो फ्रेंस यह भिंडी और प्याद की सबजी एक बार आप भी बनाएं आप लोग को बहुत पसंद आएगी पसंद आने पर एक लाइक कर दिजिए नियू है तो सब्सक्राइब कर दिजिए वेल आइकन को प्रेस कर दिजिए ताकि हमारी वीडियो आपको मिलती रहे यह देखिए भिंडी और प्याज की स्वादिश सबजी बन कर तैयार है दिए मला कर दोली आएगी